हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Mutual Fund Utility की पाठशाला में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अशोक कुमार और मैंने आप लोगों के लिए Mutual Fund Utility के बारे में बहुत सारे वीडियो बनाई है। डिस्ट्रीब्यूटर के लिए अलग वीडियो बने हैं और इन्वेस्टर के लिए अलग वीडियो बना है। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो आप अगर डिस्ट्रीब्यूटर हैं तो डिस्ट्रीब्यूटर प्लेटफॉर्म की वीडियो देखिए। अगर आप इन्वेस्टर हैं तो आपको Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट के लिए MF utility के थ्रू कैसे बिल्कुल आसानी से इन्वेस्ट करें, विड्रॉल करें, SIP करें, कैसे कर सकते हैं, कितना ईजी है और सारी इन्वेस्टमेंट जितने भी आपने Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट किया है उसको एक जगह कैसे देख सकते हैं, उसको आप मेरे यूट्यूब से जाकर फ़ायदा उठाइए। अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ mutual funds SIP with free life insurance. भी आप SIP करते हैं, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लाइफ इंश्योरेंस फीचर्स को ज़रूर ऐड कीजिए, क्योंकि वहाँ पर आपका एक रुपया भी नहीं लग रहा है और आपकी लाइफ की सिक्योरिटी एक अलग से मिल रही है। देखते हैं आज, जैसे अगर हम बात करें बिरला ने, आदित्य बिरला सन लाइफ ने जो इंश्योरेंस के साथ SIP देती है उसको कहते हैं सेंचुरी SIP. उसी तरह से ICICI prudentials जो SIP देती है उसको कहते हैं SIP Plus. उसी तरह से रिलायंस की जो SIP है उसको इंश्योर के नाम से जाने जाते हैं। एक्सिस भी है और भी 2-3 कंपनियां हैं जिसको आप देख सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। सपोज आपने 1000 का SIP start किया और वो SIP SIP Plus किया, यानी ICICI का एक SIP किया। अगर आपने 1000 का SIP किया या आपने सेंचुरी SIP किया या SIP Plus किया या SIP Insure किया, तो उससे क्या फ़ायदा है? आपने यहाँ पर 1000 का SIP किया तो पहले साल उसका 10 गुना इंश्योरेंस मिलेगा। उसी तरह से अगर आपने 2000 का SIP किया तो उसका 10 गुना इंश्योरेंस मिलेगा, यानी फर्स्ट ईयर आपका इंश्योरेंस आप देख सकते हैं यहाँ पर 1000 इंटू 10, 1000 इंटू 10 यानी 10,000 का इंश्योरेंस पहले साल मिलता है। लेकिन वही दूसरे साल आपका, क्योंकि SIP continue चलते रहता है, तो दूसरे साल उसी 1000 का 50 गुना इंश्योरेंस हो जाता है, यानी दूसरे साल 50,000 का इंश्योरेंस हो जाता है। और वही तीसरे साल से जब तक आपका SIP चलते रहता है वो 100 टाइम्स यानी 100 गुना SIP हो जाता है, 100 गुना इंश्योरेंस हो जाता है, यानी 1 लाख का आपका इंश्योरेंस हो जाता है। तो सपोज़ अगर आपने यहाँ 10,000 रुपये की SIP करी है और वो भी आपको SIP continue 10 साल, 15 साल, 20 साल चलाना है तभी आपने SIP करी है, तो उसके साथ SIP Plus या सेंचुरी SIP या SIP Insure जिस कंपनी का भी SIP करते हैं उसके साथ वो ऐड कीजिए, क्योंकि वो इंश्योरेंस आपको फ्री मिल रहा है। और सपोज आपने यहाँ पे 10,000 की SIP किया है तो पहले साल ही आपको 1 लाख का इंश्योरेंस मिल जाता है, दूसरे साल 5 लाख का इंश्योरेंस मिल जाता है और तीसरे साल पूरे 10 लाख का इंश्योरेंस मिलता है। और ये 10 लाख तब तक चलते रहता है जब तक आपकी SIP चलती है। सो है ना बेहतरीन प्लान। सो SIP करने से अच्छा मैं कहूँगा कि SIP with insurance कीजिए, जो आपको रिटर्न तो देगा ही देगा, प्लस उसके साथ इन केस कोई मिसहैपनिंग हो जाती है तो एक सर्टेन वैल्यू भी आपके फैमिली को मिलेगा, जिससे आपको अलग से एक इंश्योरेंस करने की ज़रूरत नहीं है। सो दोस्तों चलिए देखते हैं हम SIP with insurance कैसे करेंगे Mutual Fund Utility से। Mutual Fund Utility ने भी ये ऑप्शंस दिया हुआ है कि आप SIP with insurance कैसे करेंगे। सो चलिए लॉगिन करते हैं और देखते हैं। लॉगिन कर लिया है और आशा है आपने भी लॉगिन कर लिया होगा। सो हम चलते हैं आज स्पेशल प्रोडक्ट जिसको कहते हैं SIP with insurance. सो यहाँ पर भी MFU में भी एक ऑप्शन दिया हुआ है स्पेशल प्रोडक्ट्स। यहाँ पर आप क्लिक कीजिए स्पेशल प्रोडक्ट पर और चले जाइए, आपके पास ऑप्शन है SIP with insurance. सो यहाँ पर SIP with insurance हमने सेलेक्ट किया और ट्रांजैक्शंस में SIP automatic selected है, आप उसको क्लिक कर लीजिए और सबमिट कर दीजिए। जैसे ही सबमिट करते हैं आपके पास अगेन ट्रांजैक्शंस वाले पेज ओपन हो जाता है, जिसमें आपको अपना कॉमन अकाउंट नंबर सेलेक्ट करना है। कॉमन अकाउंट नंबर सेलेक्ट कीजिए। अब यहाँ पर आपको डिटेल्स देना है प्राइमरी होल्डर जेंडर्स, यानी जिसके नाम से आपने कैन बनाया है उसका जेंडर क्या है। अगर आप मेल हैं तो मेल, अगर ये वाइफ के नाम पे, बच्चों के नाम पे, जिसका भी बनाया है तो उसका आपको जेंडर यहाँ पे डालना है। और नेक्स्ट है ट्रांजैक्शंस डिटेल्स। ट्रांजैक्शंस डिटेल पे चले जाइए। ट्रांजैक्शंस डिटेल अगेन ट्रांजैक्शंस में जो आपको मैंने पहले बताई है वो सारे फीचर्स आप वही है। तो यहाँ पर ट्रांजैक्शन डिटेल में देखिए हमें चूज करना है AMC, यानी किस कंपनी का हमें SIP with insurance लेना है। सो हमारे पास 5 ऑप्शंस आ रहे हैं, Aditya Birla Sun Life, Axis, ICICI Pru, Nippon India and उसके बाद है PGIM। सो हम जिस कंपनी का भी आप चूज़ कर रहे हैं आप चूज़ कर लीजिए। जैसे आदित्य बिरला का है सेंचुरी SIP, तो हमने सेलेक्ट कर लिया, क्योंकि आदित्य बिरला का मेरे पास फोलियो है तो ऑटोमेटिक फोलियो आ गया। अगर आप चाहते हैं नया फोलियो क्रिएट करना तो न्यू सेलेक्ट कर लीजिए। आप पुराने फोलियो पे इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो उसको सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए आज हम नया फोलियो सेलेक्ट करते हैं और स्कीम नाम डाल देते हैं। आपको जो भी स्कीम पसंद है, जिस स्कीम में भी आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। दोस्तों यहाँ स्कीम सिलेक्शंस वेरी इंपॉर्टेंट है SIP के लिए। अगर आप फर्स्ट टाइम इन्वेस्टर हैं तो आप अपने पोर्टफोलियो को पहले क्रिएट कीजिए कि आप एग्रेसिव इन्वेस्टर हैं या आपको किस टाइप से आपको मॉडरेट इन्वेस्टमेंट करना है या क्या आपके इन्वेस्टमेंट टारगेट है, उसके अकॉर्डिंग अपना फोलियो क्रिएट कीजिए और फिर आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कीजिए। लेकिन अगर आप पहली बार इन्वेस्ट करने जा रहे हैं, कुछ भी नहीं जानते हैं, तो हमेशा लार्ज कैप फंड ही चूज कीजिए। लार्ज कैप यानी मैं आज अगर किसी भी लार्ज कैप की बात करूं तो आदित्य बिरला का लार्ज कैप है फ्रंट लाइन इक्विटी फंड। यहाँ पर जैसे फ्रंट आप डालेंगे आपके पास ऑप्शंस आ गया डिविडेंड और रेगुलर। तो डिविडेंड फंड्स यानी आपको डिविडेंड हमेशा जो भी आप सिलेक्शंस करते हैं monthly, yearly, half yearly, quarterly, वो आपको डिविडेंड आता है। वहाँ पर ग्रोथ ज़्यादा नहीं होता है क्योंकि पैसे आपके पास वापस आ जाते हैं। सो आप हमेशा जब SIP करते हैं तो ग्रोथ ऑप्शन चूज़ कीजिए ताकि एकुमुलेट होकर आपको पैसा अच्छा मिले। तो हमने वहाँ पर ग्रोथ ऑप्शन चूज़ किया। ग्रोथ जैसे ही चूज करेंगे डिविडेंड ऑप्शंस ख़त्म हो जाएगा। और SIP अगर आप 1000, 5000 या 15,000 जितना भी डालना चाहते हैं डाल दीजिए। और उसके बाद फ्रीक्वेंसी सेलेक्ट कीजिए, आपको मंथली करना है, वीकली करना है। अगर आप मंथली SIP करना चाहते हैं तो मंथली सेलेक्ट कीजिए और अपना इंस्टॉलमेंट डेट डालिए, यानी आपकी SIP किस डेट को आपके बैंक में हिट होनी चाहिए, यानी किस डेट को आपके बैंक से पैसा निकलना चाहिए। मान लीजिए आपकी सैलरी 7 तारीख को आती है तो आप SIP का डेट 9 तारीख डालिए। अगर आपकी सैलरी 1 को आ जाती है तो आप SIP 2 तारीख का डाल दीजिए। इस टाइप से आप अपना SIP का डेट चूज कर सकते हैं और उस दिन से आपका ये इन्वेस्टमेंट स्टार्ट हो जाएगा। अगर आपने SIP का डेट 7 को डाला है तो ये SIP next month hit होगा, तो उसके लिए आपको SIP का डेट स्टार्ट डेट कब डालना होगा, फेब में डालना होगा। और नेक्स्ट मंथ क्यों होगा, क्योंकि SIP registered होने में टाइम लगता है और इसलिए आपको नेक्स्ट मंथ का डेट डालना होगा। और यहाँ पर नेक्स्ट ईयर का आपने next month and year select कर लिया। SIP जब भी आप वो ख़त्म करना चाहते हैं आप उसका डेट डाल लीजिए कि कितने साल तक आप रखना चाहते हैं। यहाँ पर ऐड ट्रांजेक्शन्स कर दीजिए। ये सारी डिटेल्स आपके सामने अवेलेबल हो गया। अगर आप कोई और भी SIP add करना चाहते हैं, एक ही साथ एक ही दिन चाहते हैं कि 3-4 SIP चले और किसी में 1000 रुपीज़ किसी में 5000, तो आप यहाँ पर एक ही साथ 3-4 SIP भी ऐड कर सकते हैं। ऐड कर कर जब आप कर लेंगे तो यहाँ पर सारी SIP आपको दिखेंगे। यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आपको चेंजेस करना है, एडिट करना है, एडिट कर लीजिए। अगर आपको इसमें ये नहीं लेना है तो आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं और प्रोसेस कर दीजिए।
जैसे प्रोसेस करेंगे आपने जो अपने can generations में जिसको नॉमिनी बनाया है उसका डिटेल्स आपके सामने आ जाएगा, वो आप एक बार चेक कर लीजिए और फिर प्रोसेस कर दीजिए आगे। प्रोसेस करने के बाद फिर आपके पास ऑप्शन आता है कि आप पेमेंट कैसे करेंगे। पेमेंट करने के लिए आपके पास ये सारे ऑप्शंस है, आप देख लीजिए। यहाँ पर एक और ऑप्शन दिया है, अगर आप जैसे हमने SIP start कर दिया कि नेक्स्ट मंथ को 9 को SIP hit होना चाहिए मेरे अकाउंट में, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इस महीने का पैसा आज ही पे कर दूँ, तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन है करंट डेटेड पेमेंट, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए करंट डेट पेमेंट। और इस करंट डेट पेमेंट को कैसे पे करेंगे, आपके पास यहाँ पर ऑप्शन है कि आप नेट बैंकिंग से पेमेंट करना चाहते हैं, NEFT से पेमेंट करना चाहते हैं, RTGS से करना चाहते हैं या पे इज से करना चाहते हैं। पे इज के बारे में मैंने इससे पहले भी वीडियो दिया है कि पे इज कैसे रजिस्टर्ड करेंगे। जब आपका पे is registered हो जाएगा तभी SIP easily आप कर पाएंगे, तो इसलिए पे is registered ज़रूरी है। आप अगर पे इज का वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर मेरे पिछले वीडियो पे जाइए और पे is registered कीजिए। ये within a second page registered हो जाता है। जैसे आपके पास नेट बैंकिंग है तो हाथों हाथ ये रजिस्टर्ड हो जाता है। सो मान लीजिए कि आज मैं चाहता हूँ कि नेट बैंकिंग से ये पहला वाला पेमेंट करूँ, तो नेट बैंकिंग आपने सिलेक्ट कर लिया। जैसे नेट बैंकिंग सेलेक्ट करेंगे आपके बैंक के डिटेल्स यहाँ पर सामने आ जाएगा और नीचे ऑप्शंस दिया है पेमेंट गेटवे, यानी किस गेटवे से आपका पेमेंट निकलेगा। आप पेमेंट गेटवे कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने राजौर पे सिलेक्ट कर लिया और आगे बढ़ते हैं, क्या देखते हैं आगे। उसके बाद आप जब आगे बढ़ते हैं तो आपको दिखता है नीचे SIP mandate registration details, यानी जो आपका SIP किस बैंक से जाएगा उसकी डिटेल्स यहाँ पर आपको दिखेगा और यहाँ पर लास्ट में आपको सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट करेंगे आपके पास पेमेंट के लिए, क्योंकि हमने नेट बैंकिंग सेलेक्ट किया है तो नेट बैंकिंग के पास ये इनिशिएट हो जाएगा पेमेंट के लिए और यहाँ से आप ओके कर दीजिए। आप जैसे ओके करेंगे आपके पास SIP ऑर्डर कंफर्मेशन के लिए आ जाएगा कि आपका ये डिटेल्स है जो आपने फिल किया है, इसको वेरीफाई कीजिए। आफ्टर वेरिफिकेशन आप यहाँ पर कंफर्म बटन दबा दीजिए। कंफर्म करते ही ये आगे प्रोसेस हो जाएगा, आपके पास नेट बैंकिंग के पास चला जाएगा पेमेंट करने के लिए। आप यहाँ पर नेट बैंकिंग लॉगिन कीजिए और पे कर दीजिए। पे करने के बाद ये ऑटोमेटिक आपका प्रोसेस हो जाएगा। मैं ये प्रोसेस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये मैं आप लोगों के लिए डेमो का काम किया था, आपको दिखाया था कि आप ऐसे कैसे ऑनलाइन कर सकते हैं। मेरा ऑलरेडी SIP चल रहा है इसलिए मैं यहाँ पर प्रोसेस नहीं कर रहा हूँ और इसको रिजेक्ट कर रहा हूँ, कैंसिल कर रहा हूँ।
रिजेक्ट करने के बाद दोबारा हम आ जाएंगे होम पेज पे। अब हम देख लेते हैं कि हमारा SIP registered हुआ है या नहीं। सो उसके लिए हम यहाँ पर जाएंगे स्टेटस पे चेक करने के लिए स्टेटस क्या है। स्टेटस में हमें कई सारे ऑर्डर्स हैं। एक normal order book, normal order book में लमसम जो परचेज करते हैं वो चेक करते हैं, इसलिए हम वहाँ पर नहीं चेक करेंगे। यहाँ पर सिस्टमेटिक ऑर्डर बुक है, यानी SIP हमने जो किया है उसकी डिटेल हमें यहाँ से मिलेगी। तो हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया। जैसे सेलेक्ट करेंगे आपके सामने दिख जाएगा कि आपने ये ऑर्डर SIP के लिए अप्रूव्ड किया है नेट बैंकिंग से और पेमेंट इनिशिएट किया हुआ है। अगर आपको ये ठीक लगता है तो आप इसको प्रोसेस कीजिए। लिंक नहीं आई है पेमेंट करने के लिए, दोबारा यहाँ से इनिशिएट कर सकते हैं। अगर आपको ये SIP अभी भी आपके पास ऑप्शन है, अगर आपको कैंसिल करना है तो ये देखिए यहाँ पर एक बटन बना हुआ, इस बटन पे आप क्लिक कर लीजिए। जैसे बटन पे क्लिक करेंगे आपके पास डिटेल्स आपकी आ जाएगी SIP का, और आप यहाँ पर दिया हुआ है ऑर्डर एक्सेप्टेड, रजिस्ट्रेशन एक्सेप्टेड। अगर आप इसको कैंसिल करना चाहें तो हमारे पास दो ऑप्शन है। यहाँ पर देखिए सिप कैंसिल और यहाँ पर सिस्टमेटिक इंस्टॉलमेंट डिटेल्स, यानी इससे आप पूरी डिटेल्स देख सकते हैं क्या क्या है, और यहाँ से आप कैंसिल कर सकते हैं। तो सिप करना भी आसान है, सिप कैंसिल करना भी आसान है, यानी जब चाहे आप SIP start कीजिए और जब चाहे SIP बंद कर दीजिए, लेकिन SIP कर रहे हैं तो लंबे समय के लिए कीजिए ताकि आपको उसका बेनिफिट्स मिल जाए। और मैं अभी इस SIP को कंटिन्यू नहीं कर रहा हूँ, इसलिए SIP cancel कैसे करते हैं तो सिंपल आप इस कैंसिल बटन पे क्लिक कीजिए, वेरीफाई कीजिए, ये आपका SIP order confirm हो गया, यानी आपका SIP cancel हो गया। अब स्टेटस में चेक कर लेते हैं हमारा SIP cancel हुआ कि नहीं हुआ। स्टेटस में देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है SIP cancellation approved, यानी आपका SIP cancel हो गया। सो इस तरह से आप इस बेहतरीन फीचर्स जिसकी हम बात कर रहे हैं SIP with Insurance, जो आपको फ्री में मिल रहा है, और आपको SIP SIP with insurance ही करना चाहिए, जिससे कि आपके ट्रिमेंडस बेनिफिट मिल सके, इंश्योरेंस भी मिल सके और आपको जो आप SIP कर रहे हैं उसका भी फ़ायदा मिल सके। Thank you दोस्तों। सो इस टाइप से आप SIP start कीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks a lot.